नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे semi elliptic type leaf spring के बारे में। लीफ से मीनिंग क्या है? पत्ते जैसी शेप का। जैसे आपके पास यहाँ ये दिखाई दे रही है पत्ते जैसी शेप की प्लेट्स। स्प्रिंग से मीनिंग क्या है? वो डिवाइस जो एनर्जी को स्टोर करता है और at the time of requirement release करता है एनर्जी को। सेमी इलेप्टिक से मीनिंग क्या है? हाफ एग की शेप का, मींस आधे अंडे की शेप का पत्ते जैसी जो leaf spring होती है उसका Automobile व्हीकल में हम यूज करते हैं। और बेसिक फंक्शन क्या होता है? कंप्लीटली जो वाइब्रेशंस हैं उनको एब्जॉर्ब करना, व्हीकल को किसी सडन इफेक्ट से बचाना, ये फंक्शन होता है। व्हीकल के कंपोनेंट्स को बचाना। अब जो बात आती है इसमें कि यूज कहां पे होता है Automobile व्हीकल में। ये यूज होता है जो हमारी मेन फ्रेम होती है वो, जैसे टॉप हिस्सा और नीचे जो एक्सल है उसके बीच में इसको लगाया जाता है। तो इसका फंक्शन होगा आसानी से वाइब्रेशन को एब्जॉर्ब करे। किसी ब्रेकर से गाड़ी क्लिम्ब हुई ब्रेकर पे और जस्ट वो एकदम से उतरी गाड़ी उस ब्रेकर से, उस बम्प से, तो उसको उस कंडीशन से बचाना, एक्सल को टूटने से बचाना, एक्सल पे कंप्लीट लोड, कंप्लीट पूरा चला जाए लोड तो उससे बचाना। ऐसे ही ये जो है, ये जब सडन कोई जर्क टाइप हो तो उससे बचाता है। व्हीकल हमारा कोई गड्ढे में गया एकदम से तो उस टाइम ये उसको बचाता है। अब ये किस टाइप के व्हीकल्स में यूज होता है? ये हैवी जो व्हीकल्स हैं उनमें यूज होता है। अब बात करते हैं इसके मेन मेन कंपोनेंट्स की कि कौन कौन से इसके मेन कंपोनेंट्स हैं। ये डायग्राम इसके मेन कंपोनेंट्स के बारे में शो कर रहा है। यहाँ पे ये तो मेन फ्रेम है जिसके साथ में ये जुड़ी हुई रहती है। ये जो हिस्सा है, ये हिस्सा होता है इसकी rigid support type. Rigid support से मीनिंग क्या है? जो कि फिक्स रखेगा एक जगह इस कंपोनेंट को और इससे ये हिस्सा जुड़ा रहेगा। ये वाला जो हिस्सा है ये इसकी स्प्रिंग की आई रहती है, मींस ये कंप्लीट स्प्रिंग है तो ये इसकी आंख होती है, इसकी आई होती है, जिसकी सहायता से यहाँ पे ये जुड़ा रहता है इस रिजिड सपोर्ट पे। ये लीव्स हैं, मींस पत्ते से जैसी शेप का है, तो एक यहाँ पे ये आपको दिख रही है, ये जो होती है ये फ्लैट शेप की होती हैं और इनकी कोई सर्टेन थिकनेस होती है। मींस यहाँ से ये कंप्लीटली जो है फ्लैट है, थोड़ी सी हल्की सी कर्व शेप की रहती है, जैसे आपको कर्व दिख रहा है, और ऊपर से फ्लैट इन होती है।
इसके नीचे दूसरा हिस्सा जुड़ा रहता है लीव्स शेप का, फिर तीसरा जुड़ा रहता है, फिर चौथा, फिर पांचवा, फिर छठा। अब ये कंप्लीटली आप देखेंगे तो ये एक साथ जो जुड़े हुए हैं, तो सबसे पहली यहाँ पे बड़ी लीफ है जिसको हम मेन लीफ बोलेंगे, तो ये बड़ी लीफ है। दूसरी साइड जो ये जो जुड़ी हुई है वो एक सैकल से जुड़ी हुई है। सैकल से मीनिंग क्या है? एक फ्लेक्सिबल ज्वाइंट जो इसको फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करता है, इसको टूटने से बचाता है। जब व्हीकल किसी ब्रेकर पे क्लिम्ब करता है, एकदम से गाड़ी ब्रेकर से नीचे उतरती है या कोई गड्ढा आता है, तो इसको ये फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करता है। वो किसकी सहायता से होती है? एक बुश की सहायता से। ये जो बुश है ये इसको वहां पे बचाने की कोशिश करता है। ये जो बुश है या तो ये रबड़ के बने होते हैं या ब्रॉन्ज टाइप मटेरियल्स के बने रहते हैं, तो आसानी से इसको बचाते हैं। ये जो है नीचे की स्प्रिंग्स की जो मैं बात कर रहा था, ये स्प्रिंग्स बाद में और छोटी होती जाती है और छोटी, और लास्ट वाली पहली वाली के कंपेयर में काफी छोटी होती है। ये आपस में यहाँ पे इस तरह से इन स्पॉट्स की सहायता से जुड़ी रहती हैं, मींस रिजिड स्पॉट, लेकिन हल्का सा इनके बीच में डिस्टेंस रहता है। जैसे आपको ये लाइनिंग्स दिख रही हैं, यहाँ पे ये लाइनिंग दिख रही है, ये लाइनिंग, तो हल्का सा एक दूसरी जो भी लीव्स हैं इनके बीच में गैप रहता है। ये जो फ्रेम, ये इन, इसकी एक तरह से फ्रेम बोल लें तो इसके बीच में गैप रहेगा। अब ये गैप का फंक्शन क्या है? गैप के फंक्शन से पहले एक इसके बारे में इंपॉर्टेंट बात करते हैं कि ये पहले प्री स्ट्रेसिंग होती है। प्री स्ट्रेसिंग से मीनिंग क्या होता है? मान लीजिए हमने किसी मेंबर पे स्ट्रेस, टेंसाइल स्ट्रेस लगाया, तो टेंसाइल स्ट्रेस लगाया, दोनों साइड इक्वल लोड लगाए, लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में लगाए। अब उसको खींचेंगे, वो जब वो खींचेंगे तो इनसाइड क्या होगा? कंप्रेसिव फोर्स एक टाइप से उसमें डेवलप होगा, means compressive stress type develop होगा। वो थोड़ा क्लोज होने की कोशिश करेंगे, लेकिन इससे क्या होगा, वो उसमें प्री स्ट्रेसिंग जनरेट होगी, मींस इनमें प्री स्ट्रेसिंग जनरेट होगी। अब जब जैसे ही यहां पे मैं बात कर रहा हूं कि जैसे ही यहां पे ये फ्रेम का जो लोड है वो इस पे गिरेगा, मींस एकदम से गाड़ी कोई ब्रेकर पे गई या गड्ढे में गई, तो इस पे जब दोनों एंड पॉइंट्स पे लोड गिरेगा तो ये थोड़ी स्ट्रे, स्ट्रेट होने की कोशिश करेगी, जबकि उससे पहले इसको इस तरह से बनाया जाता है ताकि इनमें ये प्री स्ट्रेसिंग एक तरह से होती है, और जब एकदम से गिरेगा तो ये थोड़ी स्ट्रेट होने की कोशिश करेगी। वो वर्किंग में अभी बात करते हैं। ये यहाँ पे जुड़ी रहती है यू बोल्ट की सहायता से। जो यू बोल्ट है ये अब क्या फंक्शन करता है? यू बोल्ट फंक्शन करता है कि ये एक तो इसको जो हमारा वहां पे एक्सल रहेगा उससे जोड़ने में मदद करेगा ये यू बोल्ट इस स्प्रिंग को, और दूसरा जो इसका फंक्शन रहेगा, जैसे ही कोई गड्ढा आएगा तो इसको नीचे की साइड खींचने की कोशिश करेगा, यानी इसको थोड़ा प्रेशराइज करेगा ताकि ये थोड़ी बीच में से तो इन पे प्रेशर पड़े और साइड से ये ऊपर की साइड होने की कोशिश करे। इससे क्या होगा, ये कंप्लीटली बची रहेंगी, टूटने से बची रहेंगी, क्योंकि इनके बीच में वो गैप रहेगा तो उस गैप को ये मेंटेन हो जाएगा। ऊपर वाली पे भी जो है ये नीचे स्ट्राइक करेगा तो गैप मेंटेन हो जाएगा। गैप मेंटेन होगा तो इससे ये टूटेंगी नहीं, क्योंकि वाइब्रेशन को ये कंप्लीट एब्जॉर्ब कर लेगा। यही इसकी खासियत रहती है। मैं बात कर रहा था कि ये जो स्प्रिंग्स हैं ये फिर छोटी फिर छोटी इस तरह से क्यों होती है। एक तो वेट को रिड्यूस किया जा सके, इसमें जो है दूसरी स्प्रिंग तीसरी स्प्रिंग, अगर इसमें एक टेक्निकल पॉइंट की बात करें तो अगर ये कंप्लीटली सभी सेम साइज की होती तो ये वाइब्रेशन को ज्यादा बेटर तरीके से एब्जॉर्ब करती, लेकिन इसीलिए प्री स्ट्रेसिंग की जाती है ताकि इनके ऊपर कोई इफेक्ट ना पड़े और आसानी से कंप्लीट वाइब्रेशन को एब्जॉर्ब कर ले। आपस में इस तरह से रिजिड सपोर्ट के द्वारा ये जुड़ी रहती है। किस तरह से फंक्शनिंग करेंगी ये? फंक्शन करने में मान लीजिए कोई व्हीकल है, वो किसी बम्प के ऊपर से गया, या कोई मान लीजिए कोई रोड है तो रोड में कोई गड्ढा था तो उस गड्ढे में गई व्हीकल, तो व्हील क्या होंगे, अप और डाउन होंगे। जब अप और डाउन होंगे तो इस जो स्प्रिंग है इसमें डिफ्लेक्शन करेंगे। जब डिफ्लेक्शन करेंगे तो जो दो आईज हैं, ये वाली आई है और जो दो आईज हैं, तो इसमें कहीं ना कहीं कोई चेंजमेंट होगा। ये तो फिक्स है, इसमें तो चेंजमेंट नहीं होगा, लेकिन ये साइकिल की सहायता से क्या करेगी, अप एंड डाउन करेगी। तो ये साइकिल उसको एक तरह से पाइवोट किया हुआ है ताकि आसानी से वो इसको एक तरह से फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड कर देगा। यदि दोनों एंड हम फिक्स कर देते तो बेसिक प्रॉब्लम क्या आती, वो डिस्टेंस चेंज नहीं होता, लेंथ में चेंजमेंट नहीं आता, चेंजमेंट नहीं आता तो ये इसको डैमेज कर सकती थी। यही इसका बेनिफिट है साइकिल का। और जब स्प्रिंग डिफ्लेक्ट होगी तो जो दो एडजेसेंट साइड्स हैं, इनकी जो स्प्रिंग्स की दो एडजेसेंट जो साइड्स हैं, वो क्या होगा, वो स्लाइड करने की जो लीव्स हैं इनके, ये स्लाइड करने की कोशिश करेंगे एक दूसरे पे। तो ये जो स्लाइडिंग डैम्पिंग इफेक्ट है वो क्या करेगा, जो स्प्रिंग में वाइब्रेशन का इफेक्ट है उसको रिड्यूस कर देगा, और ये जो डैम्पिंग होगी ये डैम्पिंग ज्यादा कंफर्टेबल राइडिंग में मदद करेगी। जो पीपल्स रहेंगे उन पे भी इफेक्ट नहीं डालेगी, इनसाइड जो बैठे रहेंगे मींस क्योंकि फ्रेम पे तो कोई इफेक्ट ही नहीं पड़ेगा। तो ये बेनिफिट होता है इस स्प्रिंग का। तो ये थी दोस्तों semi elliptic type leaf spring. Thank you दोस्तों।